Hi students, welcome to the channel. Today in this video we are going to cover working of bridges. Okay, so यहाँ पे हम लोग वर्किंग के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो bridges से रिलेटेड हैं वो भी डिस्कस करने वाले हैं। Okay, so in previous videos मैंने आप लोगों को बताया था कि bridges क्या होते हैं। Bridges are generally used to connect two LANs. These are used to connect two LANs. Okay, so दो लैंस को अगर हम लोगों ने कनेक्ट करना हो तो हम लोग तो हब भी यूज़ कर सकते हैं। सो, यहाँ पे bridges ही क्यों यूज़ करते हैं हम? So difference LAN sorry difference hub और ब्रिज के बीच में ये है कि हब की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, सेम टाइप के लैंस को कनेक्ट कर सकते हैं। अगर ये दोनों लैन सेम टाइप की हैं तभी हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ओके, बट ब्रिज अगर हम लोग यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे है हब, लेकिन अगर हम लोग ब्रिज यूज़ कर रहे हैं तो क्या होता है, ये लैन है, ये सेकेंड लैन है, ठीक है, ये दोनों लैन डिफरेंट होनी चाहिए तभी हम लोग इन दोनों के बीच में bridges को यूज़ कर सकते हैं। ओके, ये डिफरेंस आप लोगों ने याद रखना है। And with the help of bridges we can connect two different types of LAN. दो डिफरेंट लैन्स का ये मतलब है कि मान लीजिए एक लैन है हमारे पास टोकन रिंग, जो कि टोकन रिंग फॉलो करती है, एंड दूसरी लैन है जो कि टोकन बस को फॉलो करती है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं ईथरनेट को फॉलो करती है। ठीक है, जैसे कि हम सभी को पता है कि डिफरेंट टाइप्स के लैंड्स होते हैं, ठीक है, डिफरेंट टाइप्स की अरेंजमेंट्स होती हैं हमारे पास, टोपोलॉजीज होती हैं, वहाँ पे क्या होता है, या फिर कंप्यूटर सिस्टम्स इस तरह से कनेक्टेड होते हैं रिंग के फॉर्मेट में, ठीक है, इस तरह से कंप्यूटर सिस्टम्स कनेक्टेड होंगे। ये हो गया टोकन रिंग। एंड दूसरी लैन है जहाँ पे टोकन बस है, जो कि जनरली हमारे इंस्टीट्यूशंस यूनिवर्सिटीज़ में कनेक्शन होता है, वो होता है टोकन बस या फिर इथरनेट कनेक्शन। ठीक है, सो इस तरह की अगर दो डिफरेंट लैंड्स होंगी, इन दोनों को हम लोगों ने कनेक्ट करना होगा, ठीक है, इन दोनों को कनेक्ट करना होगा तो हम लोग यूज़ करेंगे bridges, राइट। वैसे ही अब यहाँ पे मान लीजिए एक और सिस्टम है हमारे पास, अगर हमने इन दोनों को कनेक्ट करना होगा क्योंकि ये दोनों सेम लैन हैं, तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे hub. Okay, this is the difference between hub and bridges. Okay, so यहाँ पे ये bridges जो हैं वो जनरली काम क्या करते हैं, bridges जो हैं वो physical layer, physical layer and data link layer पे काम करते हैं। ठीक है, ये दोनों पॉइंट्स आप लोगों ने याद रखने हैं कि data link layer and physical layer पे bridges काम करते हैं। एंड कहीं पे भी अगर हम लोग डेटा लिंक लेयर की बात करते हैं, इसका मतलब है कि यहाँ पे फ्रेम्स यूज़ होंगे ही होंगे, क्योंकि डेटा लिंक लेयर में जो पैकेट्स हैं जो ट्रांसफ़र होते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, सोर्स से डेस्टिनेशन में, वो हमेशा फ्रेम्स के फॉर्मेट में ही ट्रांसलेट होते हैं, ट्रांसफ़र होते हैं, sorry. Okay, so data link layer में एक तो फ्रेम्स की बात होती है एंड दूसरा मैक एड्रेस ज़रूर यूज़ होता है, that is media access control. So यहाँ पे भी जो हम लोग बात कर रहे हैं डेटा लिंक लेयर की, तो इधर मैक एड्रेस के साथ काम होगा ठीक है, सोर्स से डेस्टिनेशन पे जब कुछ भी चीज़ ट्रांसफ़र होगी तो क्या होगा, मैक एड्रेस के फॉर्मेट में ही होगी वो, ठीक है, मैक एड्रेस के थ्रू ही होगी। एंड यहाँ पे जैसे कि ये तीन हैं, मैंने क्या बताया कि bridges हमेशा दो डिवाइसेस को कनेक्ट करते हैं, दो लैंस को कनेक्ट करते हैं। सो यहाँ पे ये नहीं है कि तीन डिवाइसेस, तीन लैंस हम लोगों ने कनेक्ट किए हैं, ठीक है। ये दो एग्जाम्पल है हब के, अगर सेम हम लोग लैंस यूज़ कर रहे हैं, वैसे ही ये दोनों एग्जाम्पल्स हैं ब्रिज के, ठीक है। ये नहीं है सिर्फ इन दोनों को अगर कनेक्ट करते हैं सो ये ब्रिज यूज़ करेंगे। ओके, सो देख लीजिए जनरली क्या होता है, एक एग्जाम्पल के साथ मैं आप लोगों को बताती हूँ, ठीक है। अब दो सिस्टम्स हैं हमारे पास, दो लैंस हैं, उन दोनों में कुछ कंप्यूटर्स हैं, ठीक है। एंड इनके बीच में क्या है, एक ब्रिज यूज़ हो रहा है, ठीक है, this is bridge. And यहाँ पे भी दूसरी तरफ क्या है, ये टोकन बस ही यूज़ कर रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे जो है वो इंटरफेसेस होते हैं। ये वाला जो सेक्शन हो गया, ये इस वाले लैन वन का इंटरफेस हो गया, ठीक है। एंड ये वाला सेक्शन जो हो गया, ये पूरी वॉल, ये लैन टू का इंटरफेस हो गया। Okay, so these are the systems one two three and four five six seven and eight, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होता है कि अगर कुछ भी हम लोगों ने डेटा ट्रांसफ़र करवाना है, मान लीजिए सिस्टम वन ने क्या करना है, सिस्टम वन ने सिस्टम सिक्स को कोई भी फाइल भेजनी है। सो ये क्या करेगा, पहले हमारा सिस्टम इसका डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस चेक कर लेगा, ठीक है। फर्स्ट ने सिक्स को कोई भी फाइल, कोई भी पैकेट भेजना है तो वो पहले क्या करेगा, मैक एड्रेस देख लेगा अपने डेस्टिनेशन का। ओके, फिर ब्रिज चेक करेगा कि ये मैक एड्रेस इस साइड का है, इस लैन का है या इस लैन का है, ये उसके अकॉर्डिंग काम करेगा। ओके, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज़ें हमेशा यूज़ होती हैं, सोर्स का मैक एड्रेस और डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस, ठीक है। अगर वो first computer six seven five six seven eight में से किसी को भी फाइल भेज रहा है तो वो हमेशा जाएगा ब्रिज के पास। लेकिन अगर जो फर्स्ट सिस्टम है ये फोर्थ को फाइल भेज रहा है तो ब्रिज की यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों ज़रूरत नहीं पड़ेगी? क्योंकि ये क्या है, ये एक अलग लैन है एंड ये लैन अपने अंदर डायरेक्टली कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये डायरेक्टली आपस में कोई भी फाइल ट्रांसमिट करवा सकते हैं, इन्हें किसी एक्सटर्नल चीज़ की ज़रूरत नहीं है, यानी कि इन्हें ब्रिज हब किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, सिंपल टर्म्स में हम लोग बोल सकते हैं कि bridges जो हैं वो मैक एड्रेसेस को यूज़ करते हैं एंड ये बता सकते हैं, ये डिसाइड कर सकते हैं कि पैकेट को आगे भेजना है या नहीं भेजना है। ओके, जैसे मैंने अभी बताया कि अगर सिस्टम वन जो है सिस्टम सिक्स को कोई भी पैकेट भेजना चाहता है तो वो क्या करेगा, ब्रिज को यूज़ करेगा, राइट। लेकिन अगर सिस्टम वन सिस्टम फोर को कुछ भी भेज रहा है तो वो एक ही लैन में है, एक ही तरफ को है, ठीक है, तो ये ब्रिज यूज़ नहीं करेगा। लेकिन इस केस में ब्रिज क्या कर सकता है, इस केस में ब्रिज ये कर सकता है, ये चेक कर लेगा कि हाँ ये वाला जो मैक एड्रेस है ये ब्रिज के इस तरफ है, इस वाली लैन में है या इस वाली लैन में है, ठीक है। तो ये, ये हेल्प ब्रिज करेगा ज़रूर कि अगर ये पैकेट इसी वाली लैन में होगा, ठीक है, source and destination same system में होगा, सेम लैन में होगा, तो ब्रिज हमें ये बता सकता है कि ये वाला पैकेट आगे फॉरवर्ड नहीं होगा, ये सेम लैन में रहेगा एंड इसे यहाँ पे ट्रांसफ़र कीजिए, ठीक है। इतनी हेल्प मैक्स, सॉरी, इतनी हेल्प जो है वो bridges ज़रूर करते हैं। एंड bridges को ये पता कैसे चलता है, जैसे राउटर्स में हम लोगों ने देखा था कि राउटिंग टेबल्स होते हैं, ठीक है, जैसे राउटिंग टेबल्स होते हैं वैसे ही bridges में क्या होता है, ब्रिजिंग टेबल्स होते हैं, ठीक है, ब्रिजिंग टेबल्स होते हैं। ब्रिजिंग टेबल्स क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं पूरे इसमें क्या होता है, bridges के साथ जितने भी सिस्टम्स कनेक्टेड हैं, जितनी भी लैंस कनेक्टेड हैं, ठीक है, इसके अंदर कुछ सिस्टम्स हैं, ये उनके मैक एड्रेस को स्टोर कर लेगा, ठीक है। अब मैं डिटेल में बता देती हूँ कि ये टेबल्स किस तरह से काम करते हैं। ओके, सो पैकेट फॉरवर्डिंग के साथ साथ ये पैकेट फिल्टरिंग का काम भी करता है। ये जो मैंने अभी आप लोगों को बताया कि अगर सिस्टम वन ने सिस्टम फोर को कुछ पैकेट भेजना है, लेकिन ब्रिज इसमें कुछ नहीं कर सकता, ब्रिज सिर्फ ये बता सकता है कि ये पैकेट यहाँ से आगे फॉरवर्ड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये इसी वाले ब्लॉक का, इसी वाले लैन का पैकेट है, ठीक है। सो ये फिल्टरिंग भी बोल सकते हैं कि bridges क्या काम करते हैं, ये पैकेट्स को फिल्टर करते हैं और फिर साथ-साथ में ही हमें बता देते हैं कि कौन से पैकेट को किस लैन में भेजना है एंड किस, क्या इसका डेस्टिनेशन है। ओके ओके, सो ये वाला जो कंसेप्ट है फिल्टरिंग वाला, ये हब या रिपीटर्स में अवेलेबल नहीं होता है, ठीक है। क्यों? ये सिर्फ इसी में, bridges में ही अवेलेबल होता है, क्योंकि bridges क्या करते हैं, मैक एड्रेस यूज़ करते हैं, डेटा लिंक लेयर यूज़ करते हैं, ठीक है। इसीलिए ये डेटा फिल्टरिंग वाला कंसेप्ट जो है वो सिर्फ आप लोगों को bridges में ही मिलेगा, ठीक है। तो जनरली क्या करता है, ये हमेशा मैक एड्रेस को चेक करता है एंड मैक एड्रेस को चेक करने के लिए इसके पास दो तरीके होते हैं। जो bridges हैं वो जनरली दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है स्टैटिक एंड दूसरा होता है डायनामिक। ओके, सो स्टैटिक का मतलब होता है फिक्स्ड, राइट, एंड यहाँ पे डायनामिक जो होते हैं उसे हम लोग ट्रांसपेरेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है। डायनामिक जो है ट्रांसपेरेंट होते हैं, स्टैटिक जो होते हैं वो फिक्स्ड bridges होते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे जो स्टैटिक bridges होते हैं वो जनरली क्या करते हैं, एक टेबल क्रिएट करते हैं। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था अभी कि, अ, राउटिंग टेबल्स होते हैं, वैसे ही यहाँ पे bridges भी जो हैं वो एक टेबल क्रिएट करते हैं एंड उस टेबल में दो टाइप की वैल्यूज़ होती हैं, एक मैक एड्रेस होता है एंड एक होता है उसका पोर्ट नंबर।
ठीक है, सिस्टम का MAC address and port number. And ये जो MAC address and port numbers होते हैं ये जनरली जो होते हैं एडमिनिस्ट्रेटर्स जो होते हैं, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं, वो हमेशा इसे मेंटेन करते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास कुछ पोर्ट्स होते हैं, ये वाला जो सेक्शन है ये पोर्ट होता है, ठीक है, ये पी वन है and this is P two, ठीक है। सो यहाँ पे पी वन हो गया दिस इस वाली लैन के लिए एंड पी टू हो गया इस वाली लैन के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे मैक एड्रेसेस ये किस तरह से मेंटेन करते हैं, जैसे मान लीजिए ये system one two three four five six seven eight, ठीक है, इस तरह से हमारे पास कुछ सिस्टम्स हैं। एंड इसका पोर्ट नंबर क्या होता है, जो सिस्टम वन है, मैक एड्रेस वन है, वो कौन से पोर्ट में है, पोर्ट वन में है, टू भी किसमें है, पोर्ट वन में, थ्री वाला भी port one and this is also in port one, ठीक है। एंड पोर्ट टू जो है उसमें कौन कौन से सिस्टम्स हैं, five six seven and eight, ठीक है। तो इस तरह से क्या करता है ये टेबल मैक एड्रेस को एंड पोर्ट नंबर्स को एक इस तरह से टेबुलर फॉर्म में सेव कर लेता है, ओके। सो इसी से ये काम चलता है, जैसे मैंने बताया था अभी कि सिस्टम वन ने अगर सिस्टम सिक्स को कोई फाइल भेजनी है तो वो ब्रिज की हेल्प करेगा। ब्रिज क्या करेगा, पोर्ट्स की हेल्प से इस टेबल को चेक करेगा एंड ये यहाँ से चेक कर लेगा कि इस मैक एड्रेस से कोई फाइल आ रही है एंड इस वाले मैक एड्रेस में जानी है, तो ये चेक करेगा कि ये कौन से पोर्ट में है एंड ये वाला सिस्टम कौन से पोर्ट में है, ओके। तो ये इस तरह से काम करेगा। अगर सोर्स एंड डेस्टिनेशन एक ही पोर्ट में होंगे, सिस्टम वन जो है हमारा सोर्स है एंड सिस्टम थ्री जो है हमारा वो डेस्टिनेशन है, ठीक है, ये दोनों सेम ही पोर्ट में है, तो ये क्या करेगा, ये वाला पोर्ट इसे पहले ही बता देगा कि bridges से हम इस चीज़ को क्रॉस नहीं करवा सकते। क्यों नहीं करवा सकते, क्योंकि ये दोनों इसी सिस्टम में, इसी लैन में या इसी पोर्ट में अवेलेबल है, ओके। तो इस केस में हमेशा दो चीज़ें रिकॉर्ड होती हैं। अब जैसे मान लीजिए सिस्टम टू ने सिस्टम सेवन को कोई फाइल भेजनी है, तो वहाँ पे ये सिर्फ दो चीज़ें रिकॉर्ड करेगा। ये रिकॉर्ड करेगा M two that is MAC address of second computer and M seven that is MAC address of seventh computer. So इतनी सी चीज़ें इसमें रिकॉर्ड होंगी। यहाँ पे एक बहुत बड़ा इशू ये रहता है कि इन केस अगर हम लोग मैक एड्रेस चेंज कर देते हैं, वैसे तो जनरली कोई भी अपने सिस्टम्स का मैक एड्रेस चेंज नहीं करता है, हम लोग ये चेंज कर सकते हैं लेकिन करते नहीं हैं, ठीक है। सपोज हम लोगों ने यहाँ पे मैक एड्रेस चेंज कर दिया, ठीक है, मैक एड्रेस जो था फोर्थ सिस्टम का, इसको हमने फोर्थ से हटा करके फोर्टी कर दिया, तो इसमें ये इशू रहेगा कि हमें जो भी हमारे एडमिनिस्ट्रेटर हैं उन्हें क्या करना पड़ेगा, ये पूरा जो टेबल है, ठीक है, ये पूरा जो टेबल है इसे वापस मैनुअली चेंज करना पड़ेगा। ये ऑटोमेटिक अपडेट नहीं होता, इसे मैनुअली चेंज करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरे इसमें जा कर के हमें फोर को फोर्टी करना होगा, ठीक है, या कोई और मैक एड्रेसेस हैं वो सब चेंज करने होंगे। या फिर जैसे ये था थर्ड था, ठीक है, फिफ्थ सिस्टम को हमने यहाँ ले आया, थर्ड सिस्टम को हमने यहाँ पे ले आया, तो ये भी हमें पूरा चेंज करना पड़ेगा। इसके पोर्ट नंबर्स भी चेंज करने पड़ेंगे फिफ्थ और थर्ड के, एंड इसका मैक एड्रेसेस भी चेंज करने पड़ेंगे। सो स्टैटिक जो bridges होते हैं उसमें ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है कि मैनुअली इसमें काम होता है, ठीक है। एंड हर एक चीज़ अगर थोड़ी सी भी इसमें चेंजेस आते हैं, ये वाला जो हमारा प्रॉपर स्ट्रक्चर है इसमें अगर थोड़े से भी चेंजेस आते हैं तो मैनुअली हमें सब कुछ चेंज करना पड़ेगा इस टेबल में। ओके, सो यहाँ पे नेक्स्ट एक क्वेश्चन होता है कि क्या bridges में कोलिजन होता है, कोलिजन होता है या नहीं होता है, ठीक है। जैसे कि हम लोगों ने हब एंड रिपीटर्स में देखा था कि वहाँ पे कोलिजन होता है, डेटा पैकेट्स एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं एंड वहाँ कोलिजन होगा, बट bridges के केस में कोलिजन कभी भी नहीं होगा। ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो bridges हैं, bridges हैं वो हमेशा क्या करते हैं, उनके पास अपना बफर होता है, ठीक है, उनके पास अपना बफर होता है एंड वो हमेशा एक रूल फॉलो करते हैं। वो रूल का नाम होता है स्टोर एंड फॉरवर्ड, ठीक है। स्टोर एंड फॉरवर्ड क्या काम करता है, मान लीजिए यहाँ से कोई पैकेट जा रहा है इस तरफ को, ठीक है, एक पैकेट जाएगा तो ब्रिज क्या करेगा, उसे ब्रिज के पास अपना एक बफर होता है, बफर सिस्टम होता है, ठीक है, वहाँ पे ये उसे स्टोर कर लेगा एंड उसकी बफरिंग चलती रहेगी, ठीक है, एंड उसके बाद वो उसको फॉरवर्ड करेगा जहाँ पे भी वो पैकेट जाना था। सेकंड क्या करेगा, वो दूसरा पैकेट आ रहा है, दूसरे पैकेट को भी वो यहाँ पे स्टोर करेगा, पैकेट बफर होता रहेगा एंड उसको फॉरवर्ड करेगा। इसीलिए यहाँ पे कोलिजन कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। वैसे ही हब एंड रिपीटर्स में क्या होता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा कोलिजन होता है, मैक्सिमम कोलिजन अकर हो सकता है, ठीक है, एन नंबर ऑफ कोलिजन, यानी कि जितनी भी फाइल्स यहाँ पे हम लोग एंटर करवाते हैं हब एंड रिपीटर के केस में, उनका कोलिजन होगा ही होगा, ठीक है। अगर एक या दो कोलिजन में अटक जाते हैं तो सारी प्रोसेसेस उसी तरह से चलेंगी, बट bridges में ये बिल्कुल भी नहीं होता। एक भी सिस्टम, एक भी फाइल, एक भी पैकेट जो है bridges में वो कोलिजन के केस में नहीं फंसता है। Okay, so this is about the basic working of bridges in computer networking. I hope you understand. Thank you.